होटल जैसे दाल चावल खाने के लिए अब हमें होटल में नहीं जाना पड़ेगा, किसी भी रेस्टोरेंट में नहीं जाना पड़ेगा दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, मैं आज आप सबके लिए लेकर के आई हूँ jeera rice और dal fry, और वो भी एकदम रेस्टोरेंट स्टाइल में बहुत ही बढ़िया लगते हैं ये खाने में और बिना किसी झंझट के ये बहुत ही फटाफट से बनकर तैयार हो जाते हैं। चलिए दोस्तों, हेलो दोस्तों, मैं हूँ Mamta, evergreen foods with Mamta में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं लेकर के आई हूँ सब आप सबके लिए बहुत ही आसान रेसिपी jeera rice और dal fry. जी हाँ दोस्तों, इसके लिए मैंने यहाँ पर लिया है दो कप दाल और इसे अच्छे से मैंने धो लिया है और बढ़िया से इसे हम धो लेंगे दो से तीन पानी से, जैसे नॉर्मली हम दाल धोते हैं, और इसे हम कुकर में अपने डाल लेते हैं। यहाँ पर मैंने दो कप दाल लिया था तो दो गिलास मैंने यहाँ पानी डाला है। इस दाल को हम काफ़ी गाढ़ी रखते हैं, ज़्यादा पतली नहीं बनाते हैं, जैसे डेली हम थोड़ी पतली दाल बनाकर खाते हैं, लेकिन ये होटल वाली जो दाल होती है ये हमेशा थोड़ी डार्क होती है, गाढ़ी होती है, इसलिए हम यहाँ पर का पानी कम ही यूज़ करेंगे। और यहाँ पर मैंने स्वाद अनुसार नमक डाला है और थोड़ी हल्दी डाली है, और ये थोड़ा कलरफुल रहता है इसलिए हल्दी इसमें थोड़ी ज़्यादा ही डालिएगा दोस्तों। और इसे 80 परसेंट तक पकाना है, यानी बहुत ज़्यादा दाल को गलाना नहीं है, दाल सिर्फ पक जानी चाहिए और एकदम गलनी नहीं चाहिए, इसमें दाल दिखाई देना चाहिए। अब देखिए यहाँ पर मैंने एक पैन में तेल गरम किया है, एक बड़े चम्मच मैंने यहाँ तेल डाला है और दो छोटे चम्मच मैंने यहाँ पर घी डाला है। आप चाहे तो पूरा घी भी डाल सकते हैं और चाहे तो पूरा तेल भी यूज कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने रिफाइंड ऑयल यूज किया है, दो चम्मच मैंने यहाँ पर घी डाला है, इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है घी से दाल का। और इसमें मैंने एक चम्मच जीरा और राई दोनों मैंने मैंने यहाँ पर डाल दिया है। राई यहाँ पर मैंने छोटी वाली ली है, एकदम जो बारीक वाली आती है उसे डाला है। अब एक सेकंड उसे हम भूनेंगे और उसमें मैंने यहाँ पर डाला है थोड़ा सा हींग और थोड़े से खड़े मसाले लिए हैं, जैसे कि काली मिर्च, लौंग और एक तेज़ पत्ता। थोड़े से खड़े मसाले डालने ज़रूरी हैं। अगर आप रोज़ रोज़ वही दाल खा के बोर हो जाते हैं तो इसी दाल को, वही दाल को हम थोड़ा सा अगर यूनिक स्टाइल में बनाते हैं तो वो एकदम बहुत ही टेस्टी लगती है फिर खाने में। और देखिए यहाँ पर मैंने चार से पाँच हरी मिर्च ली है, उसे लंबे साइज़ में काट लिया है और कड़ी पत्ता ले लिया है। इसे मैंने यहाँ तेल में डाल लिया है। थोड़ा सा एक बड़ी साइज़ का मैंने प्याज लिया था, जिसे छोटे छोटे टुकड़ों में मैंने यहाँ पर काटा है, बारीक एकदम यहाँ काटना है, लंबे साइज़ में नहीं काटना है। और इन्हें थोड़ा हम भून लेंगे। और एक चम्मच के करीब मैंने यहाँ पर अदरक और लहसुन का पेस्ट लिया है, इसे मैंने खून लिया है और पेस्ट नहीं बनाया है, इसे मैंने खूना है खलबट्टे में। खूनने से इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। आप भी इसी तरह से डालिए और अगर आपको नहीं पसंद है तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। अब इसे हम थोड़ी देर भूनेंगे, प्याज का कच्चापन मतलब चला जाना चाहिए, लेकिन प्याज को थोड़ा हमें यहाँ पर लाल भी करना है। दाल में हमेशा थोड़ी प्याज लाल ही अच्छी लगती है दोस्तों, कच्ची नहीं अच्छी लगती है, इसलिए प्याज को थोड़ा हम गोल्डन ब्राउन कलर में होने देंगे। और जब ये प्याज अच्छे से हमारी भुन जाएगी तब हम इसमें टमाटर डाल देंगे।
बहुत ही झटपट से बन जाती है दोस्तों और बहुत ही अच्छा लगता है ये खाने में, बहुत ही टेस्टी लगती है, बच्चों को भी बहुत पसंद आती है। और इसके लिए अब हमें बाहर जाने की ज़रूरत नहीं है, हम घर में भी इसे आसानी से बना सकते हैं। और इसमें ज़्यादा कुछ सामग्री की भी ज़रूरत नहीं पड़ती, जो हमारे घर में नॉर्मल रहते हैं सब टमाटर, प्याज वगैरह, उसी से हम इसे बनाते हैं। अब देखिए मैंने यहाँ पर दो बड़े साइज़ के टमाटर लिए थे, तो उन्हें काट के यहाँ पर मैंने डाल दिए हैं और थोड़ा सा मैंने काला नमक यहाँ यूज किया है और थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर और थोड़ा धनिया पाउडर आधा चम्मच के करीब और बहुत ही थोड़ा सा मैंने गरम मसाला पाउडर यहाँ पर डाला है। लाल मिर्च पाउडर पाउडर आप स्किप भी कर सकते हैं अगर आपको नहीं पसंद है तो। और लास्ट में मैंने बहुत ही ज़रा सा हल्दी पाउडर डाला है क्योंकि दाल में भी मैंने डाला हुआ है नमक और हल्दी, इसीलिए नमक आप उसी हिसाब से डालिएगा। मैंने दाल में थोड़ा कम डाला था क्योंकि टमाटर डालने के बाद नमक डालना बहुत ज़रूरी होता है, तभी हमारे टमाटर सॉफ्ट होते हैं। अब इन्हें ढक कर के पाँच मिनट के लिए हम पका लेंगे, या ये कहिए कि टमाटर जब हमारे सॉफ्ट हो जाएं तब तक हमें पकाने हैं। आप इसे कलछुल से दाब दीजिए, जो छोटे-छोटे टमाटर बचे हैं उन्हें आप दाब देंगे तो बढ़िया से ये सॉफ्ट हो जाएंगे और गल जाएंगे। और देखिए हमारे टमाटर एकदम बढ़िया हो गए हैं, तैयार हैं। और अब हम इसमें जो हमारी दाल पकी हुई है उसे हम निकाल लेते हैं। देखिए दाल हमारी एकदम पकी है, सॉफ्ट है और अलग-अलग थोड़ा दाल दिख रहा है, ऐसी ही दिखनी चाहिए तभी वो अच्छी लगती है। होटल की दाल हम जब खाते हैं तो उसमें काफ़ी दाल ऐसे दिखती है खड़ी-खड़ी, लेकिन वो पकी रहती है। उसी तरीके से आज हम बना रहे हैं। और अगर आपको ये दाल गाढ़ी लग रही हो तो इसमें आप थोड़ा पानी ऐड कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर इसमें पानी डाला है थोड़ा सा, क्योंकि ये काफ़ी गाढ़ी है और रख देने के बाद थोड़ी ठंडी हो जाने के बाद ये थोड़ी और थिक हो जाती है, इसीलिए मैंने इसमें थोड़ा पानी डाला हुआ है। और लास्ट में थोड़ा सा यहाँ पर अमचूर पाउडर मैंने डाला है। अगर आपके पास अमचूर पाउडर नहीं है तो आप नींबू भी डाल सकते हैं। और बहुत ही थोड़ा सा एक चौथाई चम्मच मैंने यहाँ पर शक्कर का यूज किया है। आप चाहे तो शक्कर स्किप भी कर सकते हैं, पर शक्कर डालने से इसका टेस्ट डबल हो जाता है दोस्तों, यकीन मानिए बहुत ही टेस्टी लगता है। बस बहुत ही थोड़ा सा डालना होता है, ज़्यादा नहीं डालना होता है। और इसे हम ढक करके पाँच मिनट के लिए पका लेंगे। वापस से पानी जो मैंने डाला था उसके लिए पानी को थोड़ा पकाएंगे, दाल और पानी आपस में मिक्स हो जाए, बस इतना ही पकाना है। देखिए दाल अभी मेरी थोड़ी पतली दिख रही है, लेकिन वो बाद में काफ़ी गाढ़ी हो जाएगी। अभी मैंने गैस के फ्लेम को बंद कर दिया है और धनिया की पत्ती डाल दी है ऊपर से। आप चाहे तो कसूरी मेथी हो आपके पास तो आप वो भी डाल सकते हैं। मैंने यहाँ पर धनिया पत्ती डाली है। देखिए दाल हमारी काफ़ी ठीक हो गई है अभी और ये हमारी दाल बन करके रेडी है, बहुत ही टेस्टी दिख रही है। अभी हम ये थोड़ा ठंडा हो जाएगा तो ये और गाढ़ी हो जाएगी। अब इसे हम ढक करके रख देते हैं। अब चलते हैं jeera rice बनाने की ओर। उसके लिए मैंने यहाँ पर दो गिलास चावल लिए हैं।
और इन्हें अच्छे से धो लिए हैं। धोने के बाद इसे हम 20 मिनट के लिए अच्छे से पहले वॉश कर लेंगे, फिर उसके बाद इसमें 20 मिनट के लिए पानी डाल करके रख देंगे या फिर आधे घंटे के लिए। अब देखिए यहाँ पर मैंने उसी कुकर को धो लिया था जिसमें दाल पकाई थी और उसी में मैंने एक चम्मच सिर्फ़ तेल डाला है और थोड़ा सा जीरा डाला है और एक तेज़ पत्ता डाला है। तेज़ पत्ता का फ्लेवर और जीरे का फ्लेवर जो है बहुत ही अच्छा आता है राइस में, आप इसे ज़रूर डालिएगा। और बहुत ज़्यादा इसमें मैंने ताम झाम नहीं किया है, सिर्फ़ यही दो चीज़ डाल करके और जो हम मैंने चावल भिगा करके रखे हुए थे उसे मैंने यहाँ पर डाल दिया है। और इसे डालने के बाद एक मिनट ही सिर्फ़ इन्हें हम भूनेंगे अलट पलट करके कि जो तेल डाला है वो तेल सारे चावल में अच्छे से लग जाने चाहिए। बस इतना ही हमें यहाँ पर इसे डालना है और चलाना है। अब इसमें मैंने दो गिलास चावल लिए थे तो यहाँ पर ढाई गिलास पानी डालेंगे। और देखिए यहाँ पर मैंने पानी डाला और जब भी आप कुकर में चावल बनाइए तो जितना आपने चावल लिया है उस, उससे आधा गिलास पानी यहाँ पर ज़्यादा डाला जाता है। अब इसे हम अच्छे से देखिए हमारा हो गया है। अभी एक सीटी आने तक हम इसे पका लेंगे। देखिए हमारे सुपर टेस्टी सुपर लाजवाब dal fry और jeera rice तैयार हैं दोस्तों। कोई नहीं बोल सकता है कि ये घर पर तैयार किए गए हैं, बहुत ही टेस्टी लगते हैं ये खाने में। आप इसे प्याज और ककड़ी के साथ या फिर हरी मिर्च के साथ सर्व करके देखिए, बहुत ही टेस्टी लगते हैं ये खाने में और घर में भी सबको बहुत ही पसंद आते हैं। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो इसे एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब भी ज़रूर कर दीजिएगा। और वीडियो अच्छी लगी हो दोस्तों तो इसे शेयर भी ज़रूर कर दीजिएगा। बाय बाय दोस्तों, thank you for watching.